नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं bharat live. Bihar की सियासत में इस वक्त भूचाल मचा हुआ है। तेईस मार्च को जो कुछ भी हुआ सदन के अंदर, बिहार सशस्त्र पुलिस विधेयक, साथ ही साथ बाहर में बेरोजगारी को लेकर जो सड़क पे संघर्ष किया गया था, विधानसभा को घेरने की तैयारी की गई थी, उसको लेकर मामला लगातार गर्माता जा रहा है। उन तमाम खबरों को लगातार हम आपके साथ जिक्र कर रहे हैं, उन तमाम खबरों से आपको रूबरू करा रहे हैं। लेकिन इसे भी बता दें कि नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव को अब जेल भेजने की तैयारी कर ली है। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की परेशानियां बढ़ सकती है। जो कुछ भी तेईस मार्च को हुआ, आपको पता है कि विधानसभा का घेराव होना था। तेजस्वी तेज प्रताप के नेतृत्व में तमाम राजद कार्यकर्ता जो है जेपी गोलंबर से शुरुआत करके वो विधानसभा का घेराव करने जा रहे थे, लेकिन डाक बंगला चौराहा पर जाते जाते पूरा इलाका जो डाक बंगला का है वो रण क्षेत्र में तब्दील हो गया था और पुलिस और राजद कार्यकर्ता आमने सामने थे। हालांकि आरजेडी कार्यकर्ताओं के आरोप है कि उसमें से कुछ एनडीए के ही लोग थे जिन्होंने पत्थरबाजी की और जानबूझकर माहौल खराब किया, क्योंकि कोई अपना आंदोलन क्यों खराब करना चाहेगा। वहीं पुलिस का यह आरोप है कि आरजेडी कार्यकर्ताओं ने पुलिस के साथ, पुलिस पदाधिकारियों के साथ जो है रोड़ेबाजी की, पत्थरबाजी की और अब इसको लेकर तेजस्वी यादव पर बाकायदा केस दर्ज कर दिया गया है। हम बता दें कि दानापुर की कार्यपालक दंडाधिकारी प्रतिमा कुमारी गुप्ता की तरफ से एफ आई आर दर्ज किया गया है। किन किन धाराओं के तहत दर्ज किया गया आपको बता दें, धारा लगाया गया I P C की धारा तीन सौ सात, एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ इकतालीस ऐसी तमाम धाराएं लगाई गई हैं। इसके साथ ही साथ डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट की धारा इक्यावन और संतावन के तहत प्रतिमा कुमारी की तरफ से लिखित आवेदन दिया गया है। हालांकि यह स्पष्ट नहीं किया गया है कि ये हमला जो है वो हत्या की नीयत से किया गया है नहीं। और सिर्फ तेजस्वी यादव, तेज तेज प्रताप यादव ही नहीं, बल्कि बता दें कि जगदानंद, श्याम रजक, अब्दुल बारी सिद्दीकी, रितलाल यादव, राजेंद्र यादव, कारी सुहेब, कांति सिंह, ऋतु जायसवाल जैसे तमाम आरजेडी के नेताओं पर एफ आई आर दर्ज किया जा चुका है। और अब कहीं ना कहीं नेताओं की परेशानी बढ़नी तय है। आपको पता होगा कि लगातार नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ये सवाल उठा रहे हैं कि सदन के अंदर जिस तरीके से नेताओं को पीटा गया, उन तमाम पुलिस अधिकारियों पर कार्रवाई की जाए, नहीं तो वो सदन का बहिष्कार करेंगे। नीतीश कुमार तो पहले बिफर गए और कहा कि पुलिस अधिकारी जो है जिम्मेदार है ही नहीं, और विधानसभा अध्यक्ष पे पूरा मामला जो है फेंक दिया गया था। हालांकि विधानसभा अध्यक्ष ने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि जो भी पुलिस अधिकारी इसके लिए दोषियों पर कार्रवाई होगी। लेकिन इसी बीच उन्होंने ये भी कहा कि वो तमाम विपक्षी विधायकों पर भी कार्रवाई होगी जिन्होंने सदन के अंदर सदन की मर्यादा को भंग करने का काम किया है। साथ ही साथ सदन के बाहर जो कुछ हुआ उसको लेकर इन तमाम नेताओं पर एफ I R दर्ज हुआ है। तो क्या नीतीश कुमार पूरी तैयारी कर चुके हैं तेजस्वी यादव के साथ साथ तमाम आज के नेताओं को जेल भेजने के लिए, क्योंकि जो धाराएं उन पर लगाई गई हैं इसके तहत तो जेल जाना लगभग तय माना जाता है। तो देखना दिलचस्प होगा कि बिहार की सियासत में ये जो संघर्ष है, ये जो बयानों का प्रतिशोध है, जो आरोप प्रत्यारोप का दौर है, वो कब तक थमता है और क्या वाकई में जो आरजेडी के नेता हैं वो जेल जाएंगे, देखने वाली बात होगी। आप देखते रहें bharat live, हम आपको पल पल की खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।